सो हाय दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? मैं देवव्रत अग्रवाल। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले अगर आपके पास फ़ोन आए ना तो वो पाँच मिनट आपको सबसे कीमती होते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, फ़ोन आते साथ खोल देते हैं और उसके बाद फिर डायरेक्ट डीसी सप्लाई लगाकर मतलब वो गेम ही ओवर हो जाता है। उसके बाद फिर फ़ोन पैक करना पड़ता है, फिर फिर जाके पोर्ट, तो मतलब देखा जाए तो सही तरीका बहुत सारे लोगों को पास नहीं है। तो ये आज मैं एक शॉर्ट वीडियो बना रहा हूँ, ये आपको वो पाँच मिनट में कि बेसिक स्टेप शुरू में क्या करने हैं, आगे जाके तो बूट सीक्वेंस आपको चेक करना ही है, पर क्या बेसिक स्टेप हमें बूट सीक्वेंस चेक करना है? बिल्कुल नहीं। तो चलो सबसे पहले हम बात करें, अगर आपके पास कोई कस्टमर डेड फ़ोन लेके आता है तो सबसे पहले आपको डेड फ़ोन के अंदर दो काम करने हैं। या तो आपके पास में पीसी लैपटॉप होना ही होना चाहिए, क्योंकि वो नहीं है तो आपने एक लैपटॉप परचेस कर लो या तो एक डेस्कटॉप परचेस कर लो, भले ही सेकेंड हैंड हो, और अपनी दुकान पर रखो। मेरे पास कोई भी फ़ोन आए तो मुझे सबसे पहले उसको है ना क्या करना है, पोर्ट बनाना है। सो बेसिकली या तो मुझे उसको पहले पोर्ट बनाना है और ये चेक करना है कि क्या ये पोर्ट बना रहा है कि नहीं बना रहा। और दूसरा, हमें चार्जिंग, हमारे पास यूएसबी चार्जिंग पोर्ट होना चाहिए जो कि एम्पियर चेक करता है। हमें ये चेक करना है क्या ये हमारा कितना एम्पियर ले रहा है बेसिकली। अगले स्टेप में जाते हैं दोस्तों, पोर्ट बनाने की क्या कंडीशन है। दोस्तों ये फ़ोन अगर पोर्ट बना रहा है तो इसकी क्या कंडीशन है, तो वो सब कंडीशन नंबर वन, सबसे पहले जो पोर्ट बनता है वो एक नॉर्मल पोर्ट बनता है, उसके बाद जो पोर्ट बनता है वो एक ऑटो पोर्ट बनता है, ऑटो पोर्ट के बाद जो पोर्ट बनता है वो एक अबनॉर्मल पोर्ट बनता है, और उसके बाद जो एक बनता है वो है नो पोर्ट। तो पहले तो आपको ये चेक करना पड़ेगा कौन सा पोर्ट बन रहा है। जैसे मान लीजिए आप क्वालकॉम का फ़ोन है तो आपके क्यूडी लोडर आपने जो नॉर्मल है वॉल्यूम अप डाउन दबा के आपको पोर्ट बन रहा है कि नहीं बन रहा, या फिर आपके पास में एक ऑटो पोर्ट है, जैसे आपने लगाया और सीधे आपको ये क्वालकॉम का क्यूडी लोडर 9008 पोर्ट बन गया डायरेक्ट। या तो तीसरा, आपको पोर्ट बनकर आवाज़ आ रही है, पेज रिफ्रेश हो रहा है पर पोर्ट दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। और चौथा, कोई पोर्ट नहीं बन रहा है। तो पहले तो आपको इसकी जानकारी होनी चाहिए। अगर आपका पोर्ट बनता है, अगर अब नॉर्मल पोर्ट बनता है या ऑटो पोर्ट बनता है, दोनों में ही आपको फ्लैशिंग करनी है। बट आपको दिमाग में ध्यान रखना है कि अगर अब नॉर्मल पोर्ट बनता है तो ये फ्लैशिंग के साथ ये प्रॉब्लम एमएमसी तक चली आएगी। फिर आपने डायरेक्ट एमएमसी उतार के या एमएमसी का आईएसपी पिन चेक करके ये चेक करना है कि मेरा एमएमसी स्टोरेज कैसा है, ठीक है। उसके लिए आपको यूएफआई का या जेटेक का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात, अगर दोस्तों अब नॉर्मल पोर्ट बनता है तो पहले तो आप फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग चेक कीजिएगा, पर्टिकुलर एरिया जैसे एमएमसी क्या हो सकता है कि एमएमसी के वीसीसी, वीसीक्यू लाइन, कोई लाइन शॉर्ट हो सकती है, उसके कोई एलडीओ जैसे पावर के जो एमएमसी या रैम के अंदर जाते हैं, वीडीडीक्यू, वीडीडी1, वीडीडी2 ये आपकी वीडीडीसी, ये कोई भी आपकी लाइन शॉर्ट हो सकती है। तो ये आपको चेक करना है कि ये कोई लाइन शॉर्ट तो नहीं है, सीपीयू, एमएमसी या पावर के आसपास कोई कैपेसिटर या कोई बक लाइन शॉर्ट तो नहीं है। फिर उसके बाद में आपने फिर वही चीज़ को कि आप नॉर्मल पोर्ट तो बन ही रहा है, ये प्रॉब्लम दोस्तों ज़्यादातर सीपीयू और रैम की देखी गई है, तो इसमें आपने सीपीयू और रैम पर भी काम कर सकते हैं। अगर आपका नो पोर्ट बन रहा है तो आपको फिर अपना बूट सीक्वेंस के हिसाब से चेक करना है, जिसके लिए हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। दोस्तों आपने पोर्ट तो चेक कर लिया, फॉर एग्जांपल आपका नो पोर्ट बन रहा है और आप नो पोर्ट पे जाना चाहते हैं, तो उसके बाद आप चार्जिंग के एम्पियर लेंगे। तो चार्जिंग के एम्पियर में मैं आपको बता दूं, आपको अलग अलग मैंने यहाँ पे एम्पियर मीटर से आपको रीडिंग के हिसाब से बताया है। जैसे अगर जीरो एम्पियर लेता है तो जीरो एम्पियर में आप ये समझ लेना कि आपका फ़ोन कम्प्लीटली कोई भी चार्ज नहीं ले रहा है, तो ये प्रॉब्लम आपके बीबस लाइन की है। हो सकता है कि आपका सीसी ही सड़ गया हो या ख़राब हो, और आपका बीबस जीरो एम्पियर तभी लेता है जब आपकी DC to DC IC तक कोई लाइन, कोई वोल्टेज पहुँच ही नहीं रहा हो, कोई भी इनपुट वोल्टेज पाँच वोल्टेज या चार्जिंग आईसी तक पाँच वोल्टेज पहुँच नहीं रहा हो। दूसरा लाइन, या तो आपको पावर पूरी तरीके से डेड है, और तीसरी लाइन आपकी जीरो जीरो होने की वजह आपका सीपीयू भी होता है दोस्तों। तो ये प्रॉब्लम आपने फिर आपको खोल के ही चेक करना पड़ेगा। अगर आपका पॉइंट वन जीरो लेता है, मतलब टेन पॉइंट टेन लेता है, तो ये ज़्यादातर सीपीयू और रैम का ही प्रॉब्लम देखा गया है। सो आप इस पर डायरेक्ट जा सकते हैं। और अगर आप पॉइंट ट्वेंटी की बात करें दोस्तों, तो ये वी, इसमें सीपीयू और रैम ओके होता है। आपने इसमें वी रेज, एलडीओ की सप्लाई, मतलब इसके अंदर हमें बूट सीक्वेंस को चेक करना पड़ेगा, पूरा बूटिंग सीक्वेंस, जैसे मीडियाटेक के अंदर कि पहले हमें बी बैट चेक करना है, वी पी एस चेक करना है, क्या क्या चेक करना है, उसके हिसाब से हम इसका बूट सीक्वेंस चेक करते हैं। वी एस वन पहले आता है, वी एस टू। अगर हम फ्लक्चुएट की बात करें, अगर आपका एम्पियर फ्लक्चुएट कर रहा है तो ये समझ लेना हंड्रेड एंड टू परसेंट आपके फ़ोन में शॉर्टिंग है। और अगर दोस्तों पॉइंट सिक्स जीरो ले रहा है तो बहुत ज़्यादा आपकी कंडीशन हो सकता है, यूएसबी का प्रॉब्लम हो सकता है with no light no display, phone okay होगा, या तो आपका सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम हो सकता है। आप इसमें अगर सॉफ्टवेयर का होगा तो ऑब्वियसली कि पोर्ट बना देगा, और या तो ईएमएमसी और या तो फिर है आपका ऑटो पोर्ट। तो जनरली इसमें पॉइंट सिक्स जीरो लेता है, पर हो सकता है डीपीडीएम की लाइन ओपन हो, इस वजह से पोर्ट भी नहीं बन रहा हो, तो एक बार डीपीडीएम की लाइन जरूर चेक कर लेना। और 1.6 ले रहा है मतलब फ़ोन ओके हो रहा है, पर डायरेक्ट 1.6 ले रहा है तो ये एक बूट है, हाई बूट है, मतलब शॉर्टिंग है। अगर ये 60, 70, 90, 80 करके और 1.6 तक जा रहा है तो ये समझ लेना कि आपका फ़ोन ऑन हो रहा है पर डिस्प्ले और लाइट का प्रॉब्लम है, ठीक है। और लास्ट मैंने बताया 1.6 से अगर डाउन होते जीरो आ जा रहा है तो ये फेक चार्जिंग है, बट नो नो लाइट, मतलब आपने यहाँ पे लाइट ही चेक करना है, कस्टमर का लाइट या डिस्प्ले चला गया है। तो अगर आपका फ़ोन फ्लैशिंग से या फिर पोर्ट नहीं बनता है, क्योंकि देखो पोर्ट बन रहा है तो अब मैंने बता दिया क्या करना है। अगर पोर्ट नहीं बनता है तो आपने ऑब्वियस है कि आपने अपने चार्जिंग एम्पियर में चेक करना है। अगर चार्जिंग एम्पियर में भी जीरो जीरो ले रहा है तो इसका मतलब है आपको फ़ोन खोलना है। सबसे पहले आपको बैटरी चेक करनी है कि बैटरी के मिनिमम हेल्थ जो बैटरी जो बैटरी का मिनिमम जो वोल्टेज होना है वो 3.7 तो होना ही होना चाहिए, नहीं है तो आप एक नया बैटरी लगा के या उसको बूस्ट करके देख सकते हो। उसके अलावा आपको मल्टीमीटर से सबसे पहले शॉर्टिंग चेक करनी है, आपको एक कूल टेस्टिंग करनी है बी बैट पर, एक फॉरवर्ड और एक रिवर्स दोनों बायस में। फॉरवर्ड में आपको 300 से 800 या 700 800 तक रीडिंग मिलना चाहिए स्टेबल, और रिवर्स में आपको 1000 के ऊपर या ओएल मिलना चाहिए, नहीं तो ये आप मानी जाएगी प्राइमरी और सेकेंडरी में लीकेज। और आईडी और थर्मल का जरूर लीकेज चेक कर लें, क्योंकि आ, कुछ फ़ोनों के अंदर आईडी और थर्मल की लाइन नहीं होती है, तो ये भी आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। और अगर मैं इसके बाद बात करूँ तो फिर डीसी सप्लाई में आपको चेक करना है कि भाई मेरी प्राइमरी लाइन या सेकेंडरी लाइन क्या शॉर्ट है, ऑटो रीड ले रहा है या क्या बूट सीक्वेंस ले रहा है, उसके लिए क्या बूट सीक्वेंस ले रहा है, उसके लिए मुझे डीसी सप्लाई का एक मैं एक्स्ट्रा वीडियो बना दूंगा। मैंने कहा ना ये एक छोटा सा वीडियो होगा आप लोगों के लिए। तो अगर आपका ये ऑटो एम्पियर कंज्यूम कर रहा है तो मैं आपको एक छोटी सी हेल्प करना चाहूँगा। इसमें आपने सारे कैपेसिटर को चेक करना ही है, जैसे आपके पावर के, आपके सीपीयू के, आपके एमएमसी के आसपास के बाहर के जितने आउटसाइडर कैपेसिटर है ना, आउटसाइड कैपेसिटर बोलता हूँ मैं उनको, आपने शॉर्टिंग चेक करना है।
अच्छा, ये भी बता दूं, ये भी पता होना चाहिए कि हर बीप मारने वाला कैपेसिटर शॉर्ट नहीं होता, पर उसका भी ये ट्रिक होता है। अगर आपने ये कैपेसिटर आप नहीं ढूंढ पा रहे हैं, फुल शॉर्टिंग है, अगर आप कैपेसिटर नहीं ढूंढ पा रहे हैं तो, तो आपने D C to D C I C का जो आपकी चार्जिंग कॉइल होती है, चार्जिंग का जो डी सी टू डी सी और चार्जिंग होती है, उसमें जो आपकी चार्जिंग आपका स्विचिंग कॉइल होता है उसको उठाकर आपने बी पी एच पे आप वोल्टेज इंजेक्ट कर सकते हैं। ये हाफ शॉर्टिंग के अंदर, माइनस शॉर्टिंग के अंदर जनरली किया जाता है कि कहाँ पे जाकर हो रहा है, क्योंकि जनरली ये होता है फुल शॉर्टिंग में। जब फुल शॉर्टिंग होता है तो डायरेक्ट रोजिन अप्लाई कर सकते हैं, पर रोजिन तब अप्लाई नहीं करते जब आपका हाफ शॉर्टिंग या माइनस शॉर्टिंग होता है। तो जनरली देखो शॉर्टिंग पर भी केस पे मैं बहुत जल्दी वीडियो बनाने वाला हूँ, मुझे कमेंट करके बताना किस किस को वीडियो चाहिए। आपके फ़ोन में पोर्ट नहीं बन रहा है, चार्जिंग जीरो ले रहा है और बूटिंग भी जीरो ले रहा है, तो ये समझ लेना कि आपको है ना अब पावर की के वोल्टेज चेक करना है, और पावर की हो सकता है पावर की के वोल्टेज ही आपके नहीं आ रहे हो। सो क्वालकॉम और मीडियाटेक और सब में पावर की के वोल्टेज अलग अलग आते हैं, सब में 4.2 या सब में 1.8 नहीं आते। ये आपको सीक्वेंस से हिसाब से चेक करना है। उसके बाद फिर आपको सीपीयू के सीक्वेंस के हिसाब से बूट सीक्वेंस मतलब आपको आगे बढ़ना है। जैसे मीडियाटेक होता है तो सबसे पहले हम क्या चेक करते हैं भाई, हम सबसे पहले बी बस की लाइन चेक करते हैं। बी बस के बाद हम फिर क्या चेक, क्योंकि बी बस इनपुट होता है, आपने ऑब्वियसली चार्जर लगा के सारी लाइनों को आपको स्विचिंग ऑन करना होगा। फिर आपने उसके बाद बी बैट हो गया, आपकी बी पी एच लाइन हो गई, आपकी V R C V R V R T C, आपकी वी आर टी सी हो गया, आपके ऑक्सिलरी वोल्टेज हो गए, आपके वी एस वन और बहुत सारे ऐसे वोल्टेज हैं जिसको आपको चेक करना है। तीन तरह की सप्लाई होती है। पहले क्या होता था, थ्री जी मोबाइल होते थे तो उसमें सिंगल पावर ऐसी होती थी, तो वहाँ पे सिर्फ बी बैट की लाइन होती थी जो, जो सब जगह जाती थी। जैसे पावर को भी ऑन करना है तो बी बैट चाहिए, लाइट को ऑन करना है तो बी बैट चाहिए। अभी क्या हो गया, सेकेंडरी फोर जी के मोबाइल के अंदर D C to D C को पावर आ गया, तो वहाँ पर क्या हो रहा है, बी बैट सिर्फ दे रहा है डी सी टू डी सी को, पर वो क्या कर रहा है, उसको कन्वर्ट करके बी पी एच बना रहा है, एस वाई एस बना रहा है, बी बैट एस वाई एस बना रहा है। और उसके बाद अब क्या आ गया, फाइव जी सेट आ गया ना, तो उसके अंदर क्या हो गया है, अब फोर जी और फाइव जी में ही आ गया है। फोर जी के अंदर भी आपको ये देखने को मिलेगा, प्लस फाइव जी के अंदर भी मिलेगा। अब आपको एक और सप्लाई मिलेगी बी ओ बी बॉब, और ये लाइन भी आपको तीन वोल्टेज के ऊपर की मिलेगी। तो जनरली ये तीन वोल्टेज को चेक करना प्राइमरी सबसे पहले किसी भी मोबाइल में आपको जरूरी है। फिलहाल ये वीडियो था आपके पाँच मिनट में आपको क्या करना है एटलीस्ट, और मुझे लगता है कि वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। और मुझे कमेंट करके बताओ किन किन लोगों को ये वीडियो से फ़ायदा होगा और हुआ है और होने वाला है। Thank you very much, all the best.
ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। अगर आपको भी अगर बढ़िया लग रहा हो तो इसको लाइक कर दो और शेयर कर दो।
सर मैं आपको बताना चाहूँगा, हर महीने एक स्टूडेंट को आप गिफ्ट देंगे एक माइक्रोस्कोप, वो भी उसकी नीड को देख के।
ओके, बिल्कुल, ये तो बहुत अच्छा रहेगा।
ये ठीक है, मज़ा आएगा देखने में और आपको पता चलेगा कि सस्ता सस्ता ही होता है और जो स्टेबल होता है वो ही गारंटी दे सकता है और वही सिखा सकता है। और एक टाइम फीस दूंगा, ज़िंदगी बनाऊंगा, सस्ते के चक्कर में रोऊंगा नहीं। ये बात आपको सीखना है।
नंबर वन इंस्टीट्यूट कौन है? कौन है? कौन है? इंडिया का नंबर वन इंस्टीट्यूट कौन है? और ये सिर्फ चिल्लाने वाली बात है क्या? बाकी में है या नहीं है? कौन कौन आउटपुट लेके जा रहा है और कौन कौन काम करने वाला है? Thank you very much.
अगर आप मोबाइल तकनीशियन हो और आईसी चिप लेवल का काम नहीं कर पा रहे हो और आप सीपीयू ईएमएमसी पर काम करना चाहते हो तो आज ही कॉल करें एडमिशन के लिए। हम आपको देंगे गारंटी वर्क, तीन दिन में पावर आईसी और चौथे दिन में सीपीयू करवा देंगे। हम देंगे आईसी पैड लाइन की जानकारी। यहाँ हॉस्टल में इसकी सुविधा फ्री है। हम बनाएंगे आपको तकनीशियन से टीचर, ये आपसे वादा है। अगर आप मोबाइल तकनीशियन हो और आईसी चिप लेवल का काम नहीं कर पा रहे हो और आप सीपीयू ईएमएमसी पर काम करना चाहते हो तो आज ही कॉल करें एडमिशन के लिए। हम आपको देंगे गारंटी वर्क, तीन दिन में पावर आईसी और चौथे दिन में सीपीयू करवा देंगे। हम देंगे आईसी पैड लाइन की जानकारी। यहाँ हॉस्टल में।